Hello friends, welcome to Vipra's Kitchen Lab. आज हम बनाएंगे दूध का मसाला। ये मसाला बनाने के लिए हमें चाहिए बादाम, ये 50 ग्राम है, काजू, आप टुकड़ा काजू भी यूज़ कर सकते हो, पिस्ता, वॉलनट यानी अखरोट, ये है Kharek Powder, Dry Dates का पाउडर। ये चारों चीज़ें हमने 25 ग्राम ली है, सिर्फ बादाम हमने 50 ग्राम लिए हैं। Mishri, Mishri के बदले आप शक्कर भी यूज़ कर सकते हो। Mishri आप टेस्ट के अनुसार 30 से 50 ग्राम्स ले सकते हो। Charoli, इसे Chironji भी कहते हैं। यह है इलायची का पाउडर, Magajtari या फिर इसे Kharbuje के बीज भी कहते हैं। यह है Jaifal पाउडर, Khaskhas, सौंफ यानी बड़ी शेप, हल्दी। 3 से 4 चुटकी हमें केसर के थ्रेड्स लेने हैं, इससे फ्लेवर और टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। बादाम, काजू, पिस्ता, अखरोट ये हमें सॉल्टेड यूज़ नहीं करने हैं। सबसे पहले हमें एक लोहे की कढ़ाई को गर्म करना है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हल्का गर्म करेंगे और उसमें सारे ड्राई फ्रूट्स को हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट करते वक्त गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है। रोस्ट करते वक्त चम्मच हिलाते रहिएगा ताकि ये अच्छे से रोस्ट हो और ड्राई फ्रूट्स नीचे से जले नहीं। बादाम साइज़ में बड़े हैं तो इसे हमने अलग से रोस्ट किया है। पिस्ता, काजू और अखरोट को हम एक साथ रोस्ट करेंगे। कोई भी चीज़ को हमें ओवर रोस्ट नहीं करना है, बस हल्का हल्का सा सेकना है। जो बच्चे ड्राई फ्रूट्स अच्छे से चबाकर नहीं खाते हैं या फिर बड़े बुज़ुर्ग जो दांत की तकलीफ़ की वजह से ड्राई फ्रूट्स नहीं खा सकते हैं, चबा नहीं सकते हैं, उनके लिए ये बेस्ट ऑप्शन है। अब इसमें हमने ऐड किया है Magajtari यानी Kharbuje के seeds, Charoli और Khaskhas. गैस की फ्लेम यहाँ पे हमने बंद की है। Milk masala powder घर पे बनाना बहुत ही आसान है। मार्केट में मिलने वाले मसाले से ये काफ़ी सस्ता भी पड़ता है। 15 दिन या फिर एक महीने के लिए आपको जितनी क्वांटिटी की ज़रूरत है उतनी क्वांटिटी के हिसाब से आप इसे बनाइए और फ्रीज़ में स्टोर करिए। सौंफ यानी बड़ी शेप को भी हमें हल्का सा रोस्ट करना है। रोस्ट की हुई सारी चीज़ें हमने एक कांच के बाउल में निकाला है। अब इसमें हम ऐड करेंगे Jaifal पाउडर, इलायची का पाउडर, हल्दी। हल्दी ऑप्शनल है, इसे आप अवॉइड भी कर सकते हो। Dry Dates का पाउडर यानी Kharek Powder, केसर, और इसमें अब हम ऐड करेंगे सौंफ। इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। रोस्ट की हुई सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो गई है। अब इसे हम मिक्सर के जार में ऐड करेंगे और इसका दरदरा पाउडर बनाएंगे। मिक्सर में इसे पीसते वक्त आपको ऑन ऑफ ऑन ऑफ करना है। होल्ड करिए, चम्मच हिलाइए और फिर वापस से सिर्फ ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके इसे दरदरा पीसना है। अगर आपने मिक्सर कंटिन्यूस ऑन रखा तो ड्राई फ्रूट्स में से ऑयल कंटेंट निकलेगा और ये भुरभुरा नहीं बनेगा, पाउडर आपका पेस्ट के जैसे बनेगा। आप देख सकते हो milk masala powder हमारा बहुत ही भुरभुरा बना है, इसमें से ऑयल कंटेंट नहीं निकला है, एकदम ये ड्राई मसाला है। हल्दी और केसर की वजह से milk masala powder का कलर बहुत ही बढ़िया आया है। हल्दी की मात्रा आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो। अगर आप उपवास में हल्दी नहीं खाते हो तो इसे अवॉइड भी कर सकते हो। मिक्सर के जार में आप देख सकते हो पाउडर बिल्कुल भी नीचे चिपका नहीं है। मेरे कई सारे वीडियोस में आपने देखा होगा कि मिक्सर सिर्फ ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके कैसे चलाना है। बहुत ही बढ़िया हमारा milk masala powder बना है। आइए अब देखते हैं masala doodh कैसे बनाते हैं। masala doodh बनाने के लिए हमें चाहिए milk masala powder, चॉप किए हुए बादाम, काजू और पिस्ता, एक चम्मच दूध में केसर के पाँच से छः थ्रेड्स को मिक्स किया है, एक गिलास दूध। सबसे पहले हमें दूध को हल्का सा गर्म करना है। यहाँ पे मैंने जो दूध यूज़ किया है ये ऑलरेडी गर्म है, क्योंकि सुबह-सुबह जब मैंने दूध गर्म किया था उसी में से मैंने एक गिलास निकाला है। तो दूध यहाँ पे थोड़ा सा गर्म है। अगर आप फ्रेश वाला दूध यूज़ कर रहे हैं तो दूध को गर्म करने के लिए रखिए, हल्का उबाल आने लगे तब उसमें ऐड करिए milk masala powder. एक गिलास दूध के लिए वन एंड हाफ टेबलस्पून हमें milk masala powder यूज़ करना है। या फिर घर में जो नॉर्मली खाने वाली जो चम्मच होती है वो आप दो चम्मच milk masala powder ऐड करिएगा। मसाला उबलते वक्त गैस की फ्लेम हमें लो रखनी है, मीडियम या हाई फ्लेम पे मसाला मत उबालिएगा। और मसाला उबालते वक्त आपको चम्मच कंटिन्यूस हिलाते रहना है ताकि मसाला नीचे बैठे नहीं। अगर मसाला नीचे बैठ गया तो ये चिपक सकता है, यानी हल्का सा जल भी सकता है। तो दूध को आपको कंटिन्यूस हिलाते रहना है। दूध को उबालते वक्त आप इसमें हल्दी भी ऐड कर सकते हो। दूध में हल्का उबाल आने लगा है। अब इसमें हम ऐड करेंगे केसर वाला दूध। अब दूध को हमें एक उबाला आने तक ही उबालना है।
इस वक्त दूध के मसाले की खुशबू बहुत ही बढ़िया आ रही है। दूध का मसाला जब हमने मिक्सर में पीसा था तब मैंने Mishri ऐड नहीं की थी, क्योंकि मुझे स्वीट अच्छा नहीं लगता है तो मैंने इसे अवॉइड किया था। लेकिन अगर आपको शक्कर या फिर Mishri ऐड करनी है तो जब हमने मसाला मिक्सर में पीसा था उसी वक्त Mishri भी ऐड करिएगा। दूध उबलने लगा है। अब गैस की फ्लेम हम बंद करेंगे और इसे एक ग्लास में निकाल लेंगे। masala dudh बनाने के लिए हमने जो Ingredients यूज़ किए हैं उनका मेजरमेंट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। masala dudh को हम एक ग्लास में निकालेंगे और चॉप किए हुए बादाम, पिस्ता और काजू से इसे गार्निश करेंगे। कुछ केसर के थ्रेड से भी आप इसे गार्निश कर सकते हो। तैयार है हमारा masala milk powder और उससे बनने वाला masala dudh. इस मसाले को आप फ्रीज़ में आसानी से स्टोर कर सकते हो। इसे स्टोर करने के लिए आपको एक कांच का एयर टाइट कंटेनर यूज़ करना है। Thank you.